शक्ति का उपासक या शक्ति से संबंध शाक्त, शिव का उपासक या शिव से संबंध उसे हम शैव बोलते हैं। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो उसे हम कुलीन बोलते हैं। जो सब में व्याप्त है उसे सर्वव्यापी बोलते हैं। जो किसी की ओर प्रति से है उसे प्रतिनिधि कहते हैं। गिरे हुए व्यक्ति को हम पतित कहते हैं। जो बहुत बोलता है वाचाल। इंद्रियों को जीतने वाले को हम जितेंद्र कहते हैं। अवश्य होने वाला को हम अवश्याम भी कहते हैं। जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का है उसे स्त्रैण कहते हैं। जो युद्ध में भी स्थिर रहे उसे युधिष्ठिर कहते हैं। जो क्षमा पाने के लायक है क्षमय कहते हैं। भविष्य में होने वाला भावी, जो सरों में जन्मता है उसे हम सरसीज कहते हैं। प्रवास करने वाला यानी कि विदेश में तो उसे हम प्रवासी कहते हैं। जो कहा गया हो उसे हम कथित कहते हैं। जो नहीं हो सकता उसे हम असंभव कहते हैं। जो अक्षर पढ़ा लिखा हो उसे हम साक्षर कहते हैं। जो आग्रह सत्य हो उसे सत्याग्रह कहते हैं। जो मुकदमा लड़ता रहता है उसे हम मुकदमेबाज कहते हैं। जो पहरा देता है उसे हम प्रहरी कहते हैं। जो पर दूसरों का अर्थी भला चाहने वाला उसे हम प्रार्थी कहते हैं। जो स्वयं खुद का अर्थी भला चाहता है उसे हम स्वार्थी कहते हैं। जो अल्प यानी कि कम बोलता है उसे हम अल्पभाषी कहते हैं। आशा से अतीत को हम क्या कहते हैं? आशातीत। जो संगीत जानता है उसे हम संगीतज्ञ बोलते हैं। जो कला जानता है या कला की रचना करता है उसे हम कलाकार कहते हैं।